जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी अनंतम अनंतम शुक्राना। संगत जी, मैं आपके सामने एक सत्संग शेयर कर रही हूँ, Bulbul aunty शुक्राना सत्संग। पर उससे पहले कुछ विचार, थॉट्स हैं जो गुरुजी ने मन में डाले हैं और लिखवाए हैं। क्योंकि गुरुजी के हुक्म के बिना ना तो ये जिह्वा चल सकती है, ना ही ये पेन चल सकता है, ना ही कोई अपना सत्संग शेयर कर सकता है। तो पहले मैं अपना सत्संग आपको भी शेयर करूँगी। पहले मैं कुछ आपके साथ गुरुजी के थॉट्स शेयर करती हूँ कि संगत जी, आज गुरुजी भी हैरान हैं, परेशान हैं कि उन्होंने तो अपनी संगत को ये सब नहीं सिखाया था कि खुद ही गुरु बनकर बैठ जाओ। पिछले डेढ़ दो साल पहले जाकर देखें तो सोचें कि हम कितने खुश थे। बड़े मंदिर जाते थे, तब हर कोई जा सकता था, कोई पास की ज़रूरत नहीं थी, सारी संगत एक बराबर, कितनी सेवा, क्या मैनेजमेंट। गुरुजी के बर्थडे पर मुझे याद है 2019 7 जुलाई, 8 लाख संगत थी उस दिन। गुरुजी की बात याद आई और गुरुजी की बात सच हुई कि एक दिन आएगा जब संगत 7-8 लाख एक दिन में आएगी, फिर एक दिन आएगा जब संगत मुट्ठी भर रह जाएगी। वह भी सच हुआ और फिर वह दिन आया, 8000 क्या 800 भी नहीं रह पाए। सोचा है कभी गहराई में कि मालिक ने ऐसा क्यों किया? किसी के पास जवाब नहीं है। हर कोई कहता है हम तो गुरुजी की संगत है, हम तो सेवादार हैं, हम तो सत्संगी हैं, नियम से मंदिर जाते थे, सेवा करते थे, सत्संग करते थे, जाप करते थे, तो फिर गुरुजी को ऐसा क्यों लगा कि कहीं कुछ सही नहीं हो रहा? कहाँ सेवा करते करते संगत में, सेवादारों में ईगो बढ़ने लगी कि अब हमारी अवस्था तो गुरुजी ने बहुत ऊंची कर दी है, अब हम मैनेजमेंट का हिस्सा बन गए हैं, हमें पावर मिल गई है, हमें बहुत सारे सत्संग करने की पावर मिल गई है, सत्संग अरेंज करने की पावर मिल गई है। इसमें कोई शक नहीं कि पहले कहते थे सेवा गुरुजी देते हैं, फिर सेवा कैसे रिश्तेदारों को, जानकारों को मिलने लगी। गुरुजी के नाम पर सत्संग करने के लिए लोगों ने चार्ज लेना शुरू कर दिया। वो जो नई नई संगत जुड़ती थी, नए नए लोग संगत कराना चाहते थे, उनके लिए कुछ लोगों ने रेट फिक्स कर दिए, 1100, 2100, 3100, 5100, 11000। जैसा आप दरबार लगवाओगे, जैसे फूलों की डेकोरेशन करवाओगे, उतना ही चार्ज बढ़ता जाएगा। गुरुजी बार बार हमसे और भी लोगों से सत्संग शेयर करवाते रहे। जहां हमें और बाकी मंदिर के सेवादारों को लगता कि ये गलत हो रहा है, अनाउंसमेंट होती, मंदिर में भी होती कि ऐसा ना करें। मैं भी बहुत बार कभी प्यार से कभी गुस्से से विरोध करती रही। कई बार बुरा भला भी सुना सुना मैंने लोगों से कि आंटी तो टीचर की तरह हमें बोलती हैं, हमारे पैसे हैं, हम जैसे मर्जी गुरुजी का दरबार लगाएं, जितने मर्जी फूल लगाएं। पंद्रह पंद्रह हज़ार के फूलों के दरबार लगने लगे।
मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगता था क्योंकि ये मेरे गुरु के प्रति मैं उनकी सेवा कर रही थी, क्योंकि हमें गुरुजी के नाम पर गलत होते देखा नहीं जाता। गुरुजी टाइम टाइम पर इंडिकेशन देते रहे, रुक जाओ, अभी भी वक्त है, सेवा को सेवा की तरह करो, निष्काम करो, निस्वार्थ करो, अपने कर्म मत बढ़ाओ। मेरे मन में भी डर समाने लगा कि कहीं इनकी वजह से हमारी भी सेवा ना छूट जाए। गुरुजी बार बार कहते, तू चिंता ना कर। यहाँ मैं आपको अपना सत्संग शेयर कर रही हूँ। गुरुजी मुझे कहते, तू चिंता ना कर, मैं इन सबको सबक सिखाऊंगा, ये अपनी मनमानी इन्हें मैं नहीं करने दूंगा। मैंने सत्संग ही बंद करा देने हैं, सब अपने घर में सत्संग करेंगे, ना इन्हें मंदिर बुलाऊंगा, ना इन्हें फूल मिलेंगे बर्बाद करने के लिए। फिर एक दिन गुरुजी के रूम में उनसे बातें करते करते मैं सो गई। गुरुजी मेरे ड्रीम में आए, मैंने उन्हें कस के पकड़ रखा था। मत जाओ प्लीज़, मुझे छोड़कर मत जाओ गुरुजी, अपनी सेवा बख्शो। आपको पता है ना कि मैं मरते दम तक आपकी सेवा करना चाहती हूँ। आपको पता है कि मेरे पास समय बहुत कम है गुरुजी, और मुझे आपकी सेवा चाहिए कैसे भी। तब गुरुजी ने मुझे अपने सीने से लगाया और बोले, तू क्यों घबराती है, तेरी सेवा कहाँ वापस ले रहा हूँ। मैंने कहा, संगत कहाँ है, कैसे आएगी? गुरुजी बोले, तुझे पहले ही अमृत वेला बख्शा है, जिसमें सिर्फ तू अकेली नहीं है, सारी संगत अपने अपने घर बैठकर गुरबानी सुन रही है। सुबह शाम दिन रात तू जो सुबह बैठ जाती है तैयार होकर और मुझे भी सजा संवार कर बैठती है अमृत वेला में, और जो लाइव सत्संग चलाती है जिसमें सारी संगत जुड़कर मेरे करीब हो जाती है, तो मैं बहुत खुश हूँ। मैं कहीं नहीं जा रहा, तेरे पास रहूँगा, हमेशा रहूँगा और तेरे जीते जी ऐसी सेवा और सेवा लेता रहूँगा। तू कहीं भी रहे सेवा करती रहेगी। फिर बोले, भूल गई, पिछले साल यूएस में थी तब भी रोती थी मुझे वापस ले चलो, मेरी सेवा छूट रही है। देख वहाँ भी पाँच महीनों में तेरे नाती की सेवा के साथ तूने सौ सत्संग रिकॉर्ड किए, पोस्ट किए, ये भी तो सेवा थी। तेरे कर्म तो मैंने सेवा और सत्संग सुनवाने से ही कटवाने हैं मेरी बच्ची। तू निडर होकर सेवा कर, संगत को जोड़, चाहे गुरबानी हो, चाहे मंत्र जाप हो, चाहे कोई भी ग्रंथ हो, परमात्मा की उस्तत करती रहना। मैं हर रूप में तेरे साथ हूँ। संगत जी, जब मेरी आँख खुली तो जो दुपट्टा मैं अपने सर पर लेकर रोजाना जाप करती हूँ वो मेरे हाथ में था और मैं बड़बड़ा रही थी, मत जाओ गुरुजी, प्लीज़ मत जाओ मुझे छोड़कर। देखा, उस दुपट्टे के रूप में मैंने गुरुजी का कुर्ता पकड़ रखा था। ओ मेरे प्यारे गुरुजी, और सामने गुरुजी गद्दी पर बैठे मुस्कुरा रहे थे।
जैसे बोल रहे हों, अदरक वाली चाय नहीं पिलाएगी, बहुत थक गया हूँ। तूने सारी रात मेरा कुर्ता नहीं छोड़ा, अब चाय पीऊँगा और आराम करूँगा। अचानक मेरे मुँह से निकला, अभी लाई मेरे लाडे सा। मैंने गुरुजी को एक नया नाम दिया, मेरे लाडे सा, मतलब मेरे लाडले। शुक्राना गुरुजी, इतने प्यारे दर्शन देने के लिए इस पत्थर को आपने पारस कर दिया। गुरुजी मुस्कुरा कर बोले, मेरी चल्ली पारसमणि। मुझे गुरुजी ने एक नया नाम दिया, मेरी पारसमणि। ओ मेरे गुरुजी, प्यारे प्यारे गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, लव you गुरुजी। आप ऐसे ही मुझसे सेवा लेते रहना, मैं सारी ज़िंदगी आपकी सेवा करने को तैयार हूँ, पर मुझे छोड़कर कभी मत जाना। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।